दोस्तों, एक तरफ तो बिहार में सरकार गिरती हुई नजर आ रही है कि कैसे बिहार की सरकार किसी वक्त गिर सकती है, लेकिन दूसरी तरफ देश की राजधानी दिल्ली में भी अरविंद केजरीवाल की सरकार गिरती हुई नजर आ रही है। ये बात खुद खुलासा किया है आम आदमी पार्टी की तरफ से, उसके मुखिया की तरफ से, अरविंद केजरीवाल और उनके कई नेता विधायकों की तरफ से ये बात का खुलासा किया गया है कि पचास पचास हजार करोड़ का ऑफर उनके विधायकों को दिया गया है। ये डील अब लीक हो गई है दोस्तों। ये आरोप अरविंद केजरीवाल की तरफ से लगाया गया और कहा गया है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी जो है वो सरकार तोड़ने में मास्टरमाइंड है। किसी भी राज्य में सरकार चलाना आसान काम नहीं है विपक्षी दलों के नेताओं के लिए, क्योंकि खतरे की घंटी उनके सर पर मंडराती हुई नजर आ रही है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आम आदमी पार्टी की जो सरकार दिल्ली में है और पिछले कई सालों से आप देख रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को सरकार चलाने में काफी मशक्कतों का जो सामना है, दिक्कतों का जो सामना है वो करना पड़ रहा है, क्योंकि उनके कई बड़े नेता इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे हैं, चाहे वो सत्येंद्र जैन हो, मनीष सिसोदिया हो, संजय सिंह हो और अरविंद केजरीवाल खुद, उन पर भी गिरफ्तारी का तलवार लटका हुआ है। और उनके खासम खास राघव चड्ढा, उनको भी बार-बार टारगेट करने की जो खबरें हैं उनकी तरफ से आरोप लगाया जाता है आम आदमी पार्टी की तरफ से कि वो जो है दिल्ली का विकास हजम नहीं कर पा रहे, दिल्ली में सरकार जो है वो किसी भी वक्त तोड़ी जा सकती है। बिहार में तो हलचल है ही, लेकिन अब दिल्ली में भी हलचल शुरू हो गई है, क्योंकि 50-50 करोड़ का डील की बात जो है वो सामने आई है कि कैसे उनके सात विधायकों को 50-50, जी हाँ, 50-50 करोड़ रुपए ऑफर किए गए हैं। ऐसे में किसी के लिए भी अस्थिर सरकार चला पाना बहुत मुश्किल काम हो सकता है दोस्तों, बहुत टफ टास्क हो सकता है, क्योंकि जो बातें कही जा रही है वो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि कैसे अरविंद केजरीवाल की तरफ से आरोप लगाया गया है। BJP के कार्यक्रम के मंच पर पहुंच गए कांग्रेस के विधायक, कहा 50 करोड़ में खरीदना चाहती है भाजपा, ये बात कहा जा रहा है। और तो और कांग्रेस के विधायक भी कह रहे हैं यही बात और आम आदमी पार्टी की तरफ से भी यही बातें कही जा रही है। आपको बता दें दोस्तों कि राजस्थान के बैतूल जिले के शाहपुर में मंगलवार को एक अजीब सियासी ड्रामा देखने को मिला और यहां BJP दफ्तर के उद्घाटन कार्यक्रम में मंच पर पहुंचे कांग्रेस विधायक ब्रह्मा भलावी ने आरोप लगाया है कि भाजपा उन्हें 50 करोड़ रुपए में खरीदना चाहती है। उन्होंने आरोप लगाया कि स्थानीय अफसरों और BJP ने गलत जानकारी देकर इस कार्यक्रम में उन्हें बुला लिया। फिर व्हाट्सएप पर उनका एक मैसेज वायरल किया गया और जिसमें लिखा था कि ये कांग्रेस के सम्मान की लड़ाई है, मुझे आप सबका सहयोग चाहिए। भलावी घोड़ा डोंगरी से विधायक है। विधायक के मुताबिक 2018 में भाजपा नेताओं ने उन्हें कांग्रेस छोड़ने के बदले 50 करोड़ रुपए ऑफ़र किए थे। भोपाल इंदौर शहर में आलिशान फ्लैट देने की भी पेशकश की गई थी। अगर उन्हें बीजेपी में जाना होता तो वो तभी चले जाते। हालाँकि वो कार्यक्रम के बीच में ही छोड़कर बाहर आ गए और भाजपा और प्रशासन पर कार्यक्रम की गलत जानकारी देने और बदनाम करने का आरोप लगाकर धरने पर बैठ गए। वहीं दूसरी तरफ़ मैं आपको दिखाना चाहूँगी, बताना चाहूँगी, अरविंद केजरीवाल की तरफ़ से भी काफ़ी बयान आ रहा है कि दिल्ली में आप सरकार को खतरा नहीं है, लेकिन केजरीवाल ने कहा कि बहुत खतरा बना हुआ है। जी हाँ, खतरा जो है सर पर मंडरा रहा है। कहा जा रहा है कि 25 करोड़ रुपए की उनके विधायकों को भी पेशकश की गई है। दिल्ली में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भाजपा पर आम आदमी पार्टी के साथ विधायकों को पाला बदलने के लिए 25 करोड़ रुपए की पेशकश करने के लुभावने प्रयास का आरोप लगाया। केजरीवाल का आरोप है कि भाजपा दिल्ली सरकार को गिराने में जुटी हुई। हालाँकि भाजपा के पास विधानसभा में इतने विधायक नहीं है कि वो सात विधायकों के दम पर दिल्ली में सरकार बना ले। तो इस तरीके से केजरीवाल ने आज आरोप लगाया है कि भाजपा जो है दिल्ली में आम आदमी पार्टी के साथ विधायकों को अपने पाले में लाने के लिए 25 करोड़ रुपए का ऑफ़र कर रही है। और उन्होंने ये भी कहा, उन्होंने दावा किया है कि भाजपा द्वारा विधायकों से बातचीत की गई थी, जिन्हें कथित तौर पर धमकी दी गई थी कि शराब नीति मामले में दिल्ली मुख्यमंत्री को जल्द ही गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। आम आदमी पार्टी ने दावा किया है कि बीजेपी नेता की बातचीत ऑडियो टेप मौजूद है। ये तमाम जानकारी जो है केजरीवाल की तरफ़ से दी जा रही है। कांग्रेस के विधायक अलग आरोप लगा रहे हैं, आम आदमी पार्टी के विधायक अलग आरोप लगा रहे हैं। मतलब आप समझ सकते हैं कि अस्थिर सरकार जो है कहीं पर दिखाई नहीं दी जा रही है। जितने भी राज्यों में विपक्ष की सरकार है वहाँ पर कोई ना कोई डा, डामाडोल वाली स्थिति जो है वो देखने को मिल रही है, सिवाय बंगाल को छोड़कर। क्योंकि अगर आप झारखंड में भी नजर दौड़ाएँगे तो वहाँ पर भी सोरेन सरकार को गिराने के लिए बार बार जो है ईडी का दस्तक दिया जा रहा है। जैसा कि सोरेन सरकार आरोप लगाते रहते हैं कि उनको बार बार ईडी का समन आ रहा है, ईडी उन्हें किसी भी वक्त गिरफ़्तार कर सकती है। वहीं दूसरी तरफ़ बिहार का हाल तो आप देख ही रहे हैं कि बिहार में क्या हो रहा है, किस तरीके की जो है वहाँ पर उठापटक चल रही है। बीजेपी को लेकर जो है तमाम तरीके की खबरें सामने आ रही है कि बीजेपी यहाँ पर जदयू के साथ सरकार बना सकती है, गिरा सकती है महागठबंधन वाली सरकार को। तो ये सब कुछ इस वक्त चल रहा है। इस वक्त देश में एक अलग सी हलचल जो है वो दिखाई दे रही है, वो भी सरकार गिरने की हलचल। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। बने रहे चैनल के साथ, पल पल की जानकारी आपको यहीं मिलेगी।